हे एवरीवन, मैं हूं मानिक पायक और आपका स्वागत है गूगल एड ट्यूटोरियल क्लास पे। और यहाँ पर आज जानेंगे कि Google PPC कहाँ पर, अगर आप Google PPC कैंपेन चलाते हो तो आपको जो एड्स है वो कहाँ कहाँ पर शो होता है। आप जानते हो कि ये यहाँ पर जो ट्यूटोरियल क्लास चल रहे, ये क्लास बेसिकली उन लोगों के लिए मैं डिजाइन किया हूँ जो एक्चुअली बिगिनर है, फ्रेशर है और जो पहली बार कभी Google Ads नहीं चलाया है, तो उन लोगों के लिए मैं ये पेज डिजाइन किया हूँ। तो यूट्यूब के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो मिलते रहेगा। आप देख सकते हो कि ये पार्ट थ्री वाला वीडियो है, राइट। तो इसके पहले भी मैंने वन टू ऐसा ही वीडियो डाला हूं और इसके बाद आपको फोर फाइव सिक्स सेवन वाला भी वीडियो मिल जाएगा मेरा चैनल के अंदर। तो आज जो सीखने की बात है कि अगर आप एक एड कैंपेन चलाते हो तो एड कैंपेन कहाँ कहाँ पर शो होता है, राइट। तो मेन जो टॉपिक है understand Google PPC where is show Google ads, और ये बिल्कुल हिंदी में है, ओके। तो इसके जानने के लिए आपको थोड़ा सा गूगल जो क्रोम ब्राउजर है वो आपको ओपन करना होगा और ये समझने के लिए आपको थोड़ा सा जानना होगा कि कहाँ कहाँ पर एड शो हो सकते हैं। Because अगर आप एक नया एड कैंपेन चला रहे हो तो आपको थोड़ा सा एड कैंपेन के बारे में जानना होगा, या अगर आप फ्रेशर हो तो आपको ये जानना होगा कि कहाँ पर अगर आप एड कैंपेन चलाएंगे और वो एड कहाँ पर आपको शो होगा। आप खुद भी ये डिसाइड कर सकते हो कि आपका एड कहाँ पर चले और कहाँ पर ना चले, राइट। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, मैंने एक ऑलरेडी गूगल ओपन करके रखा हूं और यहाँ पर मैंने लिखा है कि प्लम्बर इन बॉस्टन, ये एक कीवर्ड है। आप जानते हो, अगर आप ppc सीख रहे हो तो आपको जरूर पता है कि कीवर्ड क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने जब कीवर्ड डाला हूं तो यहाँ पर देखिए आपको एक टेक्स्ट देखने को मिल रहा है, राइट। बॉस्टन लोकेशन कहाँ पर है, ये न्यूयॉर्क के अंदर है, सॉरी ये यूएसए के अंदर है, जो अमेरिका कहते हैं लोग, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर जो बात यही है कि यहाँ पर देखिए एक छोटा सा देखिए ऐड लिखा है, राइट। तो ये गूगल एडर Google Ads के लिए ही चलता है और यहाँ पर भी एड्स लिखा है और यहाँ पर भी एड्स लिखा है। तो आप आइडिया कर सकते हो कि यहाँ पर गूगल एड इस्तेमाल करके ही ये वाला एड ये पब्लिक को दिखा रहे हैं। आप चाहे तो गूगल एड इस्तेमाल करके आप भी आपका कैंपेन दिखा सकते हो लोगों को। पर यहाँ पर जो हम लोग मिलकर देख रहे हैं कि यहाँ पर जो एड्स है ये सर्च एड कहते हैं, ठीक है। गूगल सर्च एड या टेक्स्ट एड, इसको आप टेक्स्ट एड भी कह सकते हो, सर्च एड भी कह सकते हो। और ये एड्स ज्यादातर ज्यादा गूगल सर्च इंजन उसको साथ जो कंपनी के साथ जुड़े हैं, जैसे योल हो सकते हैं और भी बहुत सारे सर्च इंजन होते हैं जैसे याहू, तो वहां पर आपको जो टेक्स्ट एड देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको ये ऐसा ही एड देखने को मिलेगा, तो वो Google Ads के ऊपर आता है।
नंबर वन। नंबर टू ये है, ये adwords एक्सप्रेस से भी चलता है और गूगल एड्स के ऊपर भी चलते हैं। ये Google map listing local marketing के लिए इस्तेमाल करता है और आप भी चाहे तो आप भी ये गूगल adwords एक्सप्रेस इस्तेमाल करके या गूगल एड इस्तेमाल करके यहाँ तक आपका एड शो करवा सकते हो। अगर आपके पास ऑलरेडी गूगल माई बिजनेस पेज है तो वो इस्तेमाल करके आप ज्यादा से ज्यादा ये फायदा ले सकते हो। एक है नंबर वन। अब दूसरा वाला आते हैं। यहाँ पर मैंने एक यूट्यूब लिखा और यहाँ पर देखिए मैंने लिखा एसईओ कंपनी। यहाँ पर भी एक सर्च बॉक्स है, यहाँ पर भी सर्च करके आप आपका ऐड दिखा सकते हो। आपको कैसे पता चलेगा कि ये ऐड है? यहाँ पर आपको थोड़ा सा देखिए, एक येलो कलर की है और यहाँ पर छोटा सा लिखा है एड कैंपेन की, राइट। अगर हम थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो शायद आपको और ऐड नहीं देखने को मिलेंगे। इन फ्यूचर आपको यहाँ पर भी बहुत सारे ऐड इन फ्यूचर देखने को मिलेंगे, राइट। तो आपको समझ में आ गया कि गूगल सर्च इंजन पर अगर हम लोग मिलकर ऐड चलाएंगे तो ऐड गूगल सर्च इंजन पर भी देख पाएंगे। अगर आप यूट्यूब के अंदर ऐड चलाएंगे तो आपको ऐड यूट्यूब पे भी आ जाएगा, वो भी एक बेसिकली कीवर्ड के ऊपर। यहाँ पर भी आपको कीवर्ड के ऊपर ऐड चलता है, यहाँ पर भी आपको कीवर्ड की ऐड चलता है, राइट। बाद में बताऊंगा कि ये ऐड का जो टाइप है ये कौन सा टाइप के ऐड है और यहाँ पर जो ऐड है ये कौन सा टाइप के ऐड है, ठीक है। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ पूरा वीडियो देखिए और यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बिगिनर से एक्सपर्ट लेवल तक मैं आपको गूगल adwords जो ट्यूटोरियल क्लास है वो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाता रहूंगा, राइट। एक वेबसाइट है और ये वेबसाइट एक न्यूज पोर्टल साइट है, राइट, इंडियन एक्सप्रेस। आप देखिए यहाँ पर एक बढ़िया बैनर देखने को मिल रहा है जहां पर आपको वीवो फिफ्टीन वाला प्रो है और ये आमिर खान ऐड दे रहे हैं और यहाँ पर जो ऐड देख रहे हैं ये ऐड आपको गूगल की तरफ से मिल रहे हैं। पर देखिए यहाँ पर कोई ऐड मेंशन नहीं किया गया है, बिकॉज आप जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप थोड़ा सा नजर दीजिए, ये यहाँ पर एक यूआरएल उठेगा, राइट। तो ये देखिए यूआरएल के वजह से आपको एक ऐड आपको शो हो रहा है, राइट। तो ये भी एक तरीके से ऐड है। यहाँ पर और भी देखिए, यहाँ पर भी एक ऐड है, ये ये भी एक डिस्प्ले ऐड है, इसको डिस्प्ले ऐड बुलाता है लोग, तो आप भी इसको डिस्प्ले ऐड भी बुलाते हो, राइट। तो ये एक तरीके से ऐड है। ये गया आपका एक वेबसाइट के अंदर और यहाँ पर आप जब देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको ऐड देखने को मिलेंगे। तो ऐड का साइज, ऐड का कंटेंट के ऊपर और रिलेवेंट कंटेंट के ऊपर आपको ऐड दिखा सकते हो। तो देखिए यहाँ पर भी आपको एक ऐड देखने को मिलेंगे, राइट। तो फ्रेंड ये गया है और एक ऐड। अगर आप और भी यूट्यूब पे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक बढ़िया डिस्प्ले है, इसको कहते हैं यूट्यूब बम्पर एड। अगर आप चाहते हो आपके पास बहुत सारे पैसे है और चाहे तो आप एक करोड़ करके पर डे खर्च कर सकते हो, तो आप ऐसे ही एक बम्पर एड दिखा सकते हो। कोई भी लोग अगर कुछ सर्च करे या ना करे, अगर वो यूट्यूब ओपन कर लेते हैं तो डिस्प्ले हो, नेटवर्क हो, आ, मतलब यूट्यूब का जितना सारे बम्पर एड्स है यहाँ पर शो होता है। तो इसको क्या कहते हैं, बम्पर एड्स कहते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर भी आपका कंपनी का ब्रांडिंग करने के लिए ये एड शो करवा सकते हो।
ये गया और एक ऐड। अगर आप कोई भी वीडियो शुरुआत कर रहे हो तो वीडियो शुरुआत करने से पहले आपको ऐसा ही एक ऐड देखने को मिलेंगे। ये भी एक ऐड है और यहाँ पर देखिए कॉल टू एक्शन वाला भी ऐड है, ये एक लिंक है और ये वीडियो के ऊपर चलते हैं तो यूट्यूब के ऊपर भी चलते हैं। अगर ये ऐड भी आपको पसंद नहीं आ रहे तो आप ऐसा टाइप के ऐड कैंपेन भी दिखा सकते हो, राइट। तो यहाँ पर भी आप देखिए ये भी एक ऐड है। तो फ्रेंड इतना जानकारी देखने के बाद आपको शायद पता चल रहा है कि यहाँ पर आपको कौन सा वाला ऐड देखने को मिल रहा है, राइट। ऐड देखने के और एक ऑप्शन है जहां पर हम लोग आपका जो गूगल प्ले स्टोर के अंदर जो ऐप्स है वो अगर मार्केटिंग करेंगे तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं कि गूगल प्ले स्टोर, वहां पर भी हम अगर जाएंगे तो वहां पर भी आपको ऐड देखने को मिलेंगे। तो चलिए मैं हम लोग एक साथ ओपन करते हैं गूगल प्ले स्टोर, और जब भी आप प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर भी आपको ऐड देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड ये सारे के सारे जो चीज है, ये सारे के सारे जो एड्स आप देख रहे हैं, ये गूगल जो टूल्स है, Google Ads जो टूल्स है, इसका इस्तेमाल करके आप आपका ऐड का कस्टमाइज कर सकते हो, राइट। यहाँ पर भी ऐड देखने को मिलता है, पर यहाँ पर जो है ये भी एक टाइप का बम्पर ऐड चलता है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऐड आपको देखने को मिलेंगे। आपको कैसे पता चलेगा कि ऐड है, तो चलिए एक बार शुरू करते हैं। यहाँ पर लिखते हैं कि प्ले गेम, और देखिए यहाँ पर आपको शायद ऐड देखने को मिलेंगे, राइट। तो आपको देखिए यहाँ पर ऐड नहीं आया तो मुझे हाई कंपटीशन और कीवर्ड देना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए एक ऐड अब मैंने लिखा कि गेम्स, तो शायद यहाँ पर भी आपको ऐड देखने को नहीं मिल रहे तो हो सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं सी मोर करता हूँ, शायद मुझे ऐड देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो चलिए फ्रेंड यहाँ पर भी ऐड देखने को नहीं मिल रहे तो कोई बात नहीं है, मैं यहाँ पर लिखता हूँ education, education, educational, education book for free. तो ये सारे चीज जो है यहाँ पर भी ऐड देखने को मिलते हैं, पर पता नहीं यहाँ पर अभी मुझे ऐड दिखाई नहीं दे रहे। तो ये लाइव ट्यूटोरियल क्लास के साथ चल रही है इसलिए शायद आपको मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ, पर यहाँ पर भी ऐड देखने को मिलता है, राइट। सो फ्रेंड यहाँ पर भी अगर कोई भी शॉप में बटन में दबाऊंगा तो यहाँ पर भी आपको ऐड देखने को मिल जाता है, राइट। तो फ्रेंड आप चाहे तो आपका जो ऐप्स है वो ऐप्स भी आप इंस्टॉल करके आ, लोगों को पास आप एड कैंपेन दिखा सकते हो। अगर मैं पेटीएम लिखूंगा तो शायद यहाँ पर पेटीएम के रिलेटेड जो है, तो चलिए एक पेटीएम के यहाँ पर क्लिक करता हूँ, शायद मुझे लगता है कि और भी ऐड देखने को यहाँ पर मौका मुझे मिल जाएगा। तो चलिए ये सिमिलर है और इसके साथ साथ आ, नहीं, तो चलिए फ्रेंड छोड़ दीजिए कि मैं बाद में यहाँ पर आपको दिखाऊंगा कि गूगल प्ले स्टोर के अंदर कौन सा वाला ऐड चलते हैं। तो आपको पूरा एक बेसिकली नॉर्मल आइडिया हो गया कि कहाँ कहाँ पर ऐड चल सकते हैं और कहाँ कहाँ पर आपको ऐड चलना चाहिए, राइट। तो फ्रेंड ये जो एड कैंपेन आपने देखा इसके अंदर ज्यादातर ज्यादा दो टाइप के ऐड चलते हैं, एक है डिस्प्ले ऐड और एक है सर्च ऐड और एक है प्ले स्टोर ऐड। तो यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन मार्केटिंग के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर के अंदर भी ऐड चलते हैं। अगर आप गूगल म्यूजिक प्ले म्यूजिक के अंदर भी ऐड देना चाहते हो या जो लोग एडसेंस लगा कर रखे उन लोगों के वेबसाइट के अंदर भी आपको ऐड देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड शायद मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए कि कहाँ कहाँ पर आपको गूगल एड शो होता है अगर आप एड कैंपेन चलाते हो और आप जानते हो कि गूगल adwords इस्तेमाल करके आप ज्यादा से ज्यादा आपका बिजनेस का फायदा ले सकते हो। तो यही ट्यूटोरियल क्लास आपको साथ शेयर करना था। आगे हम लोग और भी बहुत सारे वीडियो सीखेंगे और ट्यूटोरियल क्लास आप लोगों के साथ मैं शेयर करते रहूंगा। तो ऐसा ही वीडियो आपको पार्ट डे मिलते रहेगा, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर हूँ जहां पर आपको S E O, ppc, Google ads और वेबसाइट डिजाइन और डेवलपमेंट का सर्विस भी आपको मिलता रहेगा। अगर आप चाहते हो मेरा साथ कांटेक्ट करने के लिए तो यहाँ पर जो नंबर है ये नंबर से कॉल करके मेरा साथ बातचीत कर सकते हैं, चाहे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो thank you so much friend, अपनी इंपॉर्टेंट टाइम दिए इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नया और एक वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।